नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल बात करेंगे यहाँ पर shahid afridi की और gautam gambhir की। हर कोई जानता है कि gautam gambhir और shahid afridi जब फील्ड पर होते थे तो एक दूसरे से लड़ते रहते और कहीं और कहीं ना कहीं जब आप देख रहे हो अभी ये फोटो आप देख रहे हो, ये एक मैच की फोटो है जहां पर ये दोनों आपस में भिड़ गए थे। लेकिन जब भी आप सुनते हो गंभीर और अफरीदी को एक दूसरे के खिलाफ, कभी भी हमें उस तरीके से पॉजिटिव चीजें सुनने को मिलती नहीं है। लेकिन हाल फिलहाल में एक इन्होंने वहां पर यूट्यूब पर एक इंटरव्यू में बातचीत करते हुए गंभीर के लिए आप बोलोगे कि जो बयान उन्होंने दिया है कहीं ना कहीं आप बोलोगे कि यार चलो अफरीदी के मुंह से कुछ तो अच्छा निकला, वरना तो इनके मुंह से हमेशा गलत ही निकलता है। लेकिन अफरीदी ने जो बात करी है वहां पर gautam gambhir के लिए, जब उनसे एक इंटरव्यू में पूछा गया कि आप gautam gambhir के बारे में बताइए कि gautam gambhir किस तरीके के प्लेयर थे और वहां पर उनके लिए पॉजिटिव आप क्या आप बता सकते हो, दो स्टेटमेंट है वो हम चलवाएंगे आपसे। तो पहली स्टेटमेंट आप चलाइए, फिर आपको बताते हैं कि वहां पर क्या चीजें वहां पर उस इंटरव्यू में घटी थी। या आप देख रहे हो वहां पर कि जो पहला था कि इस मौके पर जो मोमिन थे जो वायरल भी हो गए थे, उनके इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि आप पर आरोप है कि भारत और पाकिस्तान के मैच में आप अक्सर gautam gambhir को उकसाने का काम क्या करते थे। इसके जवाब में अफरीदी ने कहा यह खेल का हिस्सा होता है, हर टीम एक, हर टीम दूसरी टीम के खिलाड़ी के साथ ऐसा करती है, लेकिन मेरा और गंभीर का मामला सोशल मीडिया पर ज्यादा ही बड़ा चढ़ाकर दिखाया गया था। तो जब इनसे पहला सवाल यही किया गया वहां पर कि जब इन्होंने पूछा गया कि आप गंभीर को उकसाते थे क्या ग्राउंड पर, क्योंकि आपने देखा कि वो कोनी वाला सीन आपको वायरल होगा कि जब वहां पर कोनी मारी थी वहां पर बहसबाजी करता हुआ सीन आपके दिमाग में एकदम आ रहा होगा। तो उन्होंने ये बोला कि ठीक है ग्राउंड पर बहुत सारी चीजें हो जाती थी, लेकिन जान जान पूछकर कि हम जब हम बात करते हैं जान पूछकर की बात करते हैं कि क्या आप जान पूछकर वहां पर उकसाते थे, तो उन्होंने बोला कि ये एक गेम का वहां पर हिस्सा होता है इस तरीके से। और कहीं ना कहीं सोशल मीडिया जिस तरीके से आप बात करते हो गंभीर और वहां पर अफरीदी के फैन आपस में लड़ते भी रहते हैं वहां पर। देखो ये बात है वहां पर अफरीदी गंभीर की, लेकिन दोनों लेजेंड प्लेयर थे, चाहे वो shahid afridi हो चाहे वो gautam gambhir है, आपस का टकराव बात अलग थी और मैच में आपको देखने को मिलता है। gautam gambhir मतलब वर्ल्ड चैंपियन प्लेयर भाई, 2007 के world T twenty world cup हो, 2011 का आपका वर्ल्ड कप हो, मैच विनिंग नोक खेली थी। 2011 वर्ल्ड कप आपको याद होगा, 97 रन श्रीलंका के अगेंस्ट, 2007 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल वहां पर तो लाजवाब उनकी पारी थी और लेजेंड है वहां पर कहीं ना कहीं जिस तरीके से। और इंडियन फैंस हो या चाहे पाकिस्तानी फैंस हो, यही उम्मीद करते हैं कि यार प्लेयर्स मतलब ग्राउंड पर तो वहां पर आपको चलो ठीक है नोकझोंक हो जाती है, लेकिन ग्राउंड के बाहर आ, आपको RESPECT देख, देखने को मिले। लेकिन जो अगला बयान दिया इन्होंने, अगला बयान चलाइए पिंटू जी आप वहां पर, अगला बयान आपको कहीं ना कहीं चौंका देगा, क्योंकि रही बात उकसाने की तो ग्राउंड में चीजें चलती रहती है, कहीं ना कहीं स्लेजिंग होती है। लेकिन जो दूसरा बयान आप देख रहे हो वहां पर मोमिन साहब ने कहा कि चलिए आप बताइए वहां पर gautam gambhir की कोई पॉजिटिव बात। इस पर अफरीदी ने कहा कि मैंने भारतीय टीम में उनके जैसा ओपनिंग बल्लेबाज कमी देखे, उनकी टाइमिंग लाजवाब होती थी, वह शानदार ओपनिंग बल्लेबाज रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से अफरीदी ने बोले इसमें कोई दोराय नहीं है कि gautam gambhir वहां पर लेजेंड प्लेयर रहे टीम India के और लेजेंड है क्योंकि उन्होंने भाई जिताया है। 2007 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप गंभीर ने आपको जिताया, फाइनल में पाकिस्तान के अगेंस्ट पारी खेली। 2011 का हम वर्ल्ड कप की बात करें 97 रन कोई नहीं भूल सकता और दो दो वर्ल्ड कप जिताने वाले gautam gambhir देश के बेस्ट बल्लेबाज है, क्योंकि उस एरा में सौरव गांगुली, यूवी पाजी और gautam gambhir कहीं ना कहीं उस तरीके के बल्लेबाज थे जिन्होंने वन डाउन पर अपने आप को प्रूफ करके दिखाया, ओपनिंग में अपने आप को प्रूफ करके दिखाया। ने-, नेपियर टेस्ट कोई नहीं भूल सकता गौ-, gautam gambhir का कि दो दिन बल्लेबाजी करते हुए वहां पर इन्होंने नेपियर टेस्ट बचाया, बचाया था। लेकिन अच्छी बात है, चलो ठीक है। एक और स्टेटमेंट इन्होंने दी थी वहां पर shahid afridi ने कि जिस तरीके से हम बिहेवियर की बात करते हैं, gautam gambhir का बिहेवियर अपने टीम मेंबर्स के साथ भी ऐसा ही है। तो लेकिन भाई उस, उस बात से तो मैं ज्यादा इत्तेफाक रखता नहीं हूं। मुझे उस टाइम पर तो ऐसा कुछ याद नहीं आ रहा कि gautam gambhir का वहां पर अपनी जो टीम के खिलाड़ी होते थे, वीरू पाजी हो गए या बाकी के प्लेयर्स हो गए, उनसे कोई उस तरीके का वहां पर आपको देखने को मिलता है। तो उनकी वो बात shahid afridi को ऐसा लगता होगा। पर रही बात टीम में अच्छी बॉन्डिंग थी यूरोप वीरू पाजी के साथ, जहीर के साथ, भज्जी के साथ। तो अफरीदी है भाई, उनका तो मतलब ये है कि कुछ भी कभी भी बोल जाते हैं, लेकिन अच्छी बात है कि उनसे मुंह से, उनके मुंह से हम गंभीर की तारीफ सुन रहे तो चलो अच्छी बात है कि कहीं ना कहीं आप जो रिश्ते आपके खराब आपने वहां पर कर रखे, आप बेटर करिए वहां पर रिश्ते। तो और अभी आपको गंभीर और वहां पर अफरीदी एक दूसरे के खिलाफ खेलते हुए आपने देखे भी थे। और रही बात वहां पर इनकी बात करते हैं, हम गंभीर के स्टैट्स की भी बात करेंगे कि गंभीर और shahid afridi का ओवरऑल आंकड़ा क्या रहा है, क्योंकि दोनों प्लेयर लेजेंड रहे वहां पर। gautam gambhir के आंकड़ों की हम बात करते हैं स्टैट्स की कि gautam gambhir के स्टैट्स कैसे रहे। लेकिन एक बात यह कि भाई यही माहौल आपको cricket को कहीं ना कहीं India पाकिस्तान के cricket को अलग लेवल पर लेकर जाता है, जो राइवलरी चलती है। चाहे हम बात करें वहां पर सहवाग अख्तर की बात करें, गंभीर अफरीदी की बात करें, कामरान अकमल की भी लड़ाई हो गई थी गंभीर के साथ। पर यही कैरेक्टर होते हैं जो आपको cricket को बड़ा मतलब अलग खेल बनाते हैं, वहां पर राइवलरी बिल्ड करते हैं। हमें भी पता है कि MAIDAN के अंदर जो आपको फाइट दिखती है, MAIDAN के बाहर कहीं ना कहीं वो RESPECT होती है, चाहे गंभीर हो, चाहे अफरीदी हो, चाहे शोएब अख्तर हो, सचिन पाजी हो, सहवाग हो। और India पाकिस्तान के प्लेयर्स के बीच में दोस्ती काफी अच्छी आपको देखने को मिलती है, चाहे विराट कोहली और बाबर आजम क्यों ना हो। gautam gambhir का आप स्टैट्स भी देख रहे हो भाई, अट्ठावन मैचेस है इनके, चार हजार एक सौ चौवन रन रहे, बयालीस के एवरेज टेस्ट में। ओडीआई में आप देखो इनके भाई पांच हजार, पांच हजार के करीब रन है, चालीस की एवरेज है, ग्यारह शतक है। ओडीआई में 97 रन की पारी, gautam gambhir की सबसे फेमस पारी है भाई टेस्ट में नेपियर, नेपियर टेस्ट में जो उन्होंने वहां पर सेंचुरी लगाई थी वो वाली पारी, टी ट्वेंटी में जो पाकिस्तान के अगेंस्ट फाइनल की पारी खेली थी वो पारी भाई इनकी लाजवाब है। जो टी ट्वेंटी की हम बात करते हैं, आईपीएल में दो बार केकेआर को चैंपियन बनाया, तो कहीं ना कहीं भाई अलग दर्जे के बल्लेबाज थे। और gautam gambhir जैसा लेफ्टी बल्लेबाज, यू-, यूवी पाजी जैसा लेफ्टी बल्लेबाज हमारे पास नहीं आया सुरेश रैना के बाद, जो हम बात करते हैं। तो हम अफरीदी के आंकड़े की भी बात करते हैं भाई, shahid afridi के आंकड़े क्या रहे ओवरऑल, तो shahid afridi के आंकड़े भी आपको बताए गए वहां पर। और कहीं ना कहीं उम्मीद यही कि India पाकिस्तान के प्लेयर्स के रिश्ते वहां पर बेटर ही हो, क्योंकि अब तो लड़ाई झगड़ा आपको बड़ा कम देखने को मिलता है। पहले राइवलरी बहुत तगड़ी आपको देखने को मिलती थी। shahid afridi की हम बात कर रहे हैं, 27 टेस्ट मैचेस खेले इन्होंने, 5 शतक है इनमें। ओडीआई देखो आप इनके तीन सौ अट्ठानवे ओडीआई मैचेस, 23 की एवरेज है वहां पर, 6 शतक है। India के अगेंस्ट इन्होंने अच्छा ही किया, एक दो हज़ार सात का सेकंड ओडीआई था जहां पर वो एक तरफा India के हाथ से छीन लेते। 2014 में जो उन्होंने छक्का मार के अश्विन के अगेंस्ट मैच जिताया था, तो India के अगेंस्ट तो shahid afridi ने अच्छा ही किया। टी ट्वेंटी में आप देख रहे हो इनके भाई 17 की एवरेज है बैटिंग में, लेकिन 2009 के वर्ल्ड कप जिताने में अफरीदी का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था पाकिस्तान को। इसके अलावा हम बॉलिंग करियर की बात करते हैं तो भाई ओडीआई में तीन सौ पिचानवे विकेट, अट्ठानवे विकेट टी ट्वेंटी में। तो अफरीदी और गंभीर के करियर की हम बात करते हैं, दोनों लेजेंड प्लेयर वहां पर रहे और कहीं ना कहीं ये बात सही कि चलो कुछ चीजें अच्छी निकल कर आई है, वरना जब भी आप देखते थे पहले कि आप अफरीदी के हवाले से आप देखते थे कि कुछ ना कुछ मीडिया को मिल जाता था वहां पर कि यार कहीं ना कहीं मसाला, लेकिन बात यह कि अच्छी चीजें निकल कर आए तो कहीं ना कहीं वो जो नफरत है थोड़ी भाई कम भी होती है, वरना तो आप देखते हो कि जिनकी राइवलरी रहती है तो मसाला चाहिए होता है किसी को। पर सच्चाई है कि भाई India पाकिस्तान के cricket को ये राइवलरी ही कहीं ना कहीं ग्रेट बनाती है। तो भाई यही था वहां पर shahid afridi साहब ने बोला है ग-, गंभीर साहब, गंभीर के लिए वहां पर कि यार गंभीर जैसा लेफ्टी बल्लेबाज बड़ी मुश्किल से वहां पर मिलता है, जिस तरीके की उनकी टाइमिंग थी तो वो तगड़े बल्लेबाज थे। तो भाई अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को प्लीज आप सब्सक्राइब कर दीजिए। बाकी वीडियो आपको लगातार मिली रही है। अभी के लिए लेते आपसे इजाजत। जय हिंद, जय भारत।